सब्सक्राइब कीजिए Crypto Money Mantra channel को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हैं और कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपनी खुद की research ज़रूर कर लें। आपके प्रॉफिट या लॉस की हम कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। और आज है संडे और हर संडे की तरह हम आपके लिए लेकर आए Crypto Weekly Update का एक नया वीडियो, जहां पर हम डिस्कशन करेंगे bitcoin के बारे में, bitcoin डोमिनेंस के बारे में, ऑल्ट कॉइन्स के बारे में, क्या कुछ news रही पिछले हफ्ते के अंदर, उन सब चीज़ों के बारे में ज़रूर डिस्कशन करेंगे इसी वीडियो के अंदर। तो बने रहिएगा आखिरी तक ताकि आपको सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिल सकें हमारे इस वीडियो के अंदर। और आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मेरे को मोटिवेशन मिल सके आप सब लोगों के लिए और ऐसा कंटेंट और, और ऐसे वीडियोस लेकर आने के लिए। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पे पहली बारी आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा और बेल आइकन को भी आज से दबा लीजिएगा ताकि आपको सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स और नोटिफिकेशन मिल सके आपके मोबाइल फ़ोन और आपके लैपटॉप डिवाइसेस पे हमारे वीडियो से रिलेटेड। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को शुरू करते हैं, राइट। सबसे पहले जो शुरू करेंगे वो करेंगे सबसे एक हॉट news के साथ में, जो कि अब आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जहां पर लिखा हुआ है world's first crypto friendly branches in India, right. इसका मतलब बहुत ही क्लियर है कि काशा नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने इंडिया के अंदर फिजिकल ब्रांचेस जो हैं वो crypto currency के लिए खोल दी हैं, जहां पर जाकर आप bitcoin को बाय या फिर सेल कर सकते हैं, क्रिप्टो करेंसीज को बाय या सेल कर सकते हैं। साथ ही साथ वहां पर वो कुछ और फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करेंगे, जैसे कि आप अपना saving account with crypto wallet वहां पर खोल सकते हैं। उसी के साथ साथ आप यहाँ पर लोन फैसिलिटी भी अवेलेबल होगी क्रिप्टो करेंसीज के अगेंस्ट, गोल्ड के अगेंस्ट और रियल एस्टेट के अगेंस्ट आप वहाँ पर जाके गोल्ड भी ले सकते हैं, राइट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आप investment in crypto currencies, bond या फिक्स डिपॉजिट में करना चाहेंगे तो वो भी वहाँ पर अवेलेबल होगी। ईयर 2022 तक इनका प्लान है कि टोटल 100 ब्रांचेस जो है वो, अ, ये खोल दें टोटल, राइट। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर प्लान्ड है और एक, एक फिजिकल ब्रांच होगी, राइट, जहाँ पर आप पर्सनली जाकर एक रिप्रेजेंटेटिव से मिलकर वहाँ पर क्रिप्टो करेंसीज का बाय सेल और ये सारी फैसिलिटीज़ जो हैं वो ले पाएंगे। काफ़ी ज़्यादा बुलिश news है ये इंडिया के पर्सपेक्टिव से भी और साथ ही साथ crypto currency मार्केट के पर्सपेक्टिव से भी। अगर हम देखें तो पिछले कुछ हफ्तों के अंदर जिस तरीके की news मार्केट के अंदर आई है, जिस तरीके से बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स crypto currency मार्केट के अंदर एंटर कर रहे हैं, पेपाल का भी एंटर करना एक तरीके से मार्केट को काफ़ी ज़्यादा बुलिश सेंटिमेंट्स के साथ जोड़ता है, काफ़ी ज़्यादा बुलिशनेस देता है crypto currency मार्केट के लिए। लेकिन साथ के साथ अगर हम बात करें चार्ट्स के ऊपर जो चीज़ें दिख रही हैं उन सब चीज़ों के बारे में ज़रूर बात करेंगे। इन सब news की वजह से के चलते बेसिकली जो मार्केट इस समय पर जो ट्रेड कर रहा है वो कर रहा है तेरह हज़ार छः सौ चालीस पैंतालीस के ऊपर ही यहाँ पे छः सौ सैंतालीस का रेट अभी चल रहा है, तेरह हज़ार छः सौ सैंतालीस का रेट चल रहा है जो कि bitcoin का चल रहा है। इथेरियम का रेट चल रहा है थ्री एटी सेवन का। हालांकि अगर मैं बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ bitcoin ही ऐस-, ऐसा एक असेट है जो कि अगर हम देखें कि मार्केट में बुलिशनेस की तरफ गया है, राइट। बाकी सारी क्रिप्टो करेंसीज हो या स्टॉक मार्केट हो, राइट, काफ़ी ज़्यादा नीचे की तरफ गई हैं। और सिर्फ और सिर्फ हम अगर देखें तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर bitcoin ही एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट मेरे को देखने को मिला बेसिकली जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो बुलिश होता हुआ दिखा। तो इसका जो मेन रीज़न था वो मेन रीज़न यही सारी की सारी न्यूज़ वगैरह और यही सारा सब कुछ चीज़ें थी जो कि हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिली रेगुलरली, राइट। तो डेफिनेटली अब हम जो बात करने जाएंगे वो करेंगे bitcoin के चार्ट के ऊपर, ताकि मैं आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकूं कि bitcoin का चार्ट जो है वो किस तरीके से दिख रहा है और यहाँ पर क्या कुछ पॉसिबिलिटीज़ बनते हुए दिख रही हैं bitcoin के चार्ट के ऊपर। तो अभी मैं आपको यहाँ पर स्विच करना चाहूँगा यहाँ पर bitcoin के चार्ट के ऊपर फटाफट, राइट। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है bitcoin का चार्ट, राइट, जो कि डेली चार्ट है। और डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके की ये जो ट्रेंड लाइन ये जो देखने को मिल रही थी, जो कि हमको वीकली चार्ट पे भी बहुत ही क्लियरली यहाँ पर विजिबल है, हम यहाँ पर भी देख सकते हैं। लेकिन ये वीकली चार्ट पे तो विजिबल है ही, लेकिन हम जो डिस्कशन करना चाहेंगे, चाहेंगे बेसिकली जो मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा आपको, वो यहाँ पर आपको डेली चार्ट पे बताना चाहूँगा ताकि आपको क्लियरली समझ में आए कि क्या कुछ चीज़ें पिक्चर जो है वो चल रही है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 14,000 का जो रेट है वो काफ़ी अच्छा जो एक रेजिस्टेंस है मार्केट के लिए। और जैसे ही मार्केट ने कल यहाँ पर 14,000 के रेट्स को ऊपर क्रॉस किया था, 14,100 के रेट को यहाँ पर टच किया था, वैसे ही मार्केट जो है वो नीचे की तरफ आया। इसका क्लियर कट रीज़न ये था कि बहुत ज़्यादा सेलर्स जो हैं वो उस रेंज के अंदर बैठे हुए हैं, पहली चीज़ ये। और ये जो बाइंग आ रही है बहुत ज़्यादा बड़े वॉल्यूम के साथ नहीं आ रही है, ये जो वॉल्यूम है ये बहुत ही छोटा वॉल्यूम है और छोटे वॉल्यूम के साथ ही जो है वो यहाँ पर मार्केट में प्राइजेस ऊपर जा रहे हैं और उसके बाद वहाँ से रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें तेरह आठ सौ से ऊपर की जो रेंज है वहाँ पर, वहाँ से हमको कॉन्टिन्यूसली सेल ऑफ जो है वो देखने को मिल रहा है। जैसे ही 14,100 के आसपास का रेट गया था वहाँ से सीधे ड्रॉप हुआ था मार्केट 13,500 के रेट के आसपास। तो इसका मतलब ये है कि वहाँ से हमको एक सेल ऑफ दिख रहा है, एक सेल ऑफ जोन है जो कि 13,800 के ऊपर जो है वो यहाँ पर है। टेम्परेरली ऊपर की तरफ मार्केट जाना, इट्स नॉट लाइक कि वहाँ पर वो टिक रहा है मार्केट, तो वहाँ पर वो बुलिशनेस उसके ऊपर डेफिनेटली देखने को नहीं मिल रही है, वहाँ से रिजेक्ट हो रहा है। अब यहाँ पर किन किन रीजंस की वजह से रिजेक्ट हो रहा है मार्केट, जो कि चार्ट्स के ऊपर जो दिख रहा है, पहली चीज़ तो हमको यहाँ पर रेजिस्टेंस ही दिख रही है जो कि 14,000 की रेजिस्टेंस है और उसको जो है मार्केट अच्छे तरीके से ब्रेक नहीं कर पा रहा है, ब्रेक किया लेकिन फिर नीचे आ गया। दूसरी जो यहाँ पर जो रीज़न है वो है यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन, राइट। ये ट्रेंड लाइन आप देख सकते हैं जो कि डेली चार्ट के ऊपर क्लियरली विजिबल है। मैं इसका यहाँ पे जो कलर है वो बेसिकली चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर ऑरेंज कलर कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ पाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पर ऑरेंज कलर की लाइन, ये भी एक जो है यहाँ पर रेजिस्टेंस बना हुआ है मार्केट के लिए। तो जब तक ये यहाँ से इसको तोड़े नहीं, और इसको तोड़ना इतना आसान भी नहीं है, तब तक ये बहुत ज़्यादा बुलिश तो नहीं हो सकता, क्योंकि इस समय पर रिटेल इन्वेस्टर्स और जितने भी आप जैसे और हम जैसे लोग लोग हैं, उस समय पे इस प्राइस पे 14,000 के रेट पर हमको लगता है कि काफ़ी ज़्यादा महंगा है, और अभी हमें इस रेट की इतनी ज़्यादा सुनने की आदत भी नहीं है कि हमको बहुत ही ज़्यादा यूजुअल सा रेट लगे ये 14,000 का रेट। हमको जो बेसिकली आदत है सुनने के लिए, जो यूजुअली हम जो सुनते हुए आए हैं पिछले दो साल में, जो रेट सुनते हुए आए हैं bitcoin का, वो सुनते हुए आए हैं साढ़े दस हज़ार, उसके नीचे अगर जाता है तो साढ़े नौ हज़ार, साढ़े आठ हज़ार, साढ़े सात हज़ार। ये जो रेंज है ये बेसिकली रेंज है जिसमें हमको bitcoin यूजुअली देखने को मिला अभी तक पिछले दो ढाई साल के अंदर अंदर, राइट। तो हमको उस रेट की आदत है, हम उस रेंज में आकर तो ज़रूर बाइंग कर सकते हैं, लेकिन उस रेंज से ऊपर जब ये bitcoin है तो हमें लगता है नहीं नहीं अभी ये फिलहाल के लिए थोड़ा सा महंगा लगता है, तो यहाँ पर कोई भी रिटेल या फिर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है वो एंट्री करने की नहीं सोचता। तो ऐसे सिचुएशन में होना क्या चाहिए, यहाँ से अगर हमको एक जो हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस प्लस ये जो ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस है, यहाँ से अगर हमको एक ड्रॉप देखने को मिले तो मुझे लगता है कि कुछ इस तरीके का जो ड्रॉप है वो देखने को मिल सकता है कुछ समय के अंदर अंदर, राइट। और यहाँ पर ये जो प्राइस है ये फॉल डाउन करके दोबारा ट्रेंड लाइन को टेस्ट कर सकती है, जो कि साढ़े आठ हज़ार और आठ हज़ार या फिर साढ़े सात हज़ार तक भी जो है वो ड्रॉप ले सकता है, जो कि नवंबर या दिसंबर मंथ के अंदर हमको देखने को मिलेगा। ये सीधे क्या ऐसे ही ड्रॉप हो जाएगा? नहीं, ऑफ कोर्स नहीं होगा, ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर कर ही ड्रॉप होगा, एकदम स्ट्रेट तो हमको ड्रॉप देखने को नहीं मिलता। लेकिन ओवरऑल जो पिक्चर नजर आएगी, जिस तरीके से हमको ये ओवरऑल ऊपर जाती हुई पिक्चर नजर आ रही है, वैसे ही ओवरऑल हमको एक ये नीचे जाती हुई पिक्चर जो है वो नज़र आ सकती है। ये पॉसिबिलिटीज़ है कि ये दोबारा से ये जो ट्रेंड लाइन है ये टेस्ट हो जाए, और उसके बाद अगर ये मार्केट अगर ये ऊपर की तरफ अगर निकलता है, राइट, तो हमको यहाँ से ये कुछ इस तरीके से देखने को मिल सकता है, राइट, जहाँ पर ये नए हाइज या फिर ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास के जो लेवल्स हैं वो यहाँ पर टेस्ट करते हुए दिख सकते हैं मार्केट में हमको यहाँ पे, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि हमको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इसी चार्ट के ऊपर थोड़ी सी और चीज़ें देख लेते हैं। जहां पर हम बात करें वीकली चार्ट की, तो वीकली चार्ट पे सबसे पहले मैं यहाँ पर ये जो मैंने बनाए हैं एरोज दो, ये सबसे पहले मैं ये दो जो एरोज हैं क्लियर कर देता हूँ और थोड़ा सा जूम कर लेते हैं चार्ट को, ताकि हमको पता चले कि 2017 के बाद, राइट, दो ऐसी कैंडल्स हमको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं जो कि ऊपर की तरफ क्लोज हुई हैं, जो कि लगभग लगभग मैं बात करूँ तो साढ़े बारह हज़ार के रेट के ऊपर क्लोज हुई हैं। पहले साढ़े बारह हज़ार, बारह हज़ार के आसपास का एक जो कैंडल था वो बुलिश यहाँ पर क्लोज हुआ था, काफ़ी ज़्यादा बुलिश क्लोज हुआ था। उसके बाद मार्केट ऊपर की तरफ वापस गया और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो अब एक ऐसा लेवल देखने को मिल रहा है जो कि लगभग लगभग अगर हम बात करें तो तेरह हज़ार सात सौ के ऊपर अभी जो है मार्केट ट्रेड कर रहा है और तेरह हज़ार के ऊपर जो है कैंडल, जो वीकली कैंडल है, जो वो क्लोजर देखने को मिला है हमको, जो कि काफ़ी ज़्यादा बुलिशनेस शो करता है अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करूं तो, राइट। लेकिन शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली news भी इंपैक्ट कर सकती है और चीज़ें भी इंपैक्ट कर सकती है, उस चीज़ों के बारे में ज़रूर डिस्कशन करेंगे अभी इसी सेशन के अंदर, राइट। तो यहाँ पर अगर हम बात करें वीकली चार्ट की तो काफ़ी ज़्यादा बुलिशनेस दिखती है, लेकिन रेजिस्टेंस है ऑफकोर्स, तो यहाँ से रिजेक्ट होना एक बहुत ही स्वाभाविक चीज़ है, राइट। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं मंथली कैंडल की, तो मंथली कैंडल पे पहली बार ऐसा हुआ है कि इतने ऊपर के लेवल पर क्लोजर मिला हो, राइट। अगर आप बात करेंगे 2017 की भी, तो जो नवंबर, जो दिसंबर मंथ में जो क्लोजर मिला था वो मिला था 13,716 के प्राइस पे, मतलब कि 13716 पे। और अगर मैं बात करूं इस महीने की, जो भी अक्टूबर का मंथ जो जा चुका है और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को जो कैंडल जो क्लोज हुई है, तो ये जो क्लोजर मिला है वो मिला है तेरह हज़ार सात सौ इक्यानवे पे, मतलब कि तेरह हज़ार सात, वन थ्री सेवन नाइन वन के रेट पे, जो कि अब तक का सबसे ऊपर का क्लोजर है, राइट। मैं सबसे ऊपर का रेट नहीं कह रहा, मैं सबसे ऊपर का क्लोजर कह रहा हूँ। इससे ऊपर का क्लोजर आज तक मंथली कैंडल में bitcoin पर नहीं देखने को मिला, तो डेफिनेटली एक बुलिश ज़रूर है। लेकिन जिस तरीके से मार्केट जब जब बुलिश हुआ है वहां से डेफिनेटली एक करेक्शन भी देखने को मिलता है, जब एक रेजिस्टेंस मिल जाए तो। तो यहाँ से एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रही है जो कि 14,100 के आसपास की रेजिस्टेंस है। अगर bitcoin इसको क्रॉस करने में कामयाब नहीं होता है तो वहां से गिरने की जो है काफ़ी ज़्यादा चांसेस है और इस चीज़ के काफ़ी ज़्यादा जो है वो रीजंस भी हैं। अगर हम बात करें बाकी सारे एसेट्स की, चाहे हम बात करें गोल्ड की, चाहे हम बात करें यूएस में स्टॉक मार्केट की या वर्ल्ड वाइड किसी और स्टॉक मार्केट की, अगर मैं इंडियन स्टॉक मार्केट की भी बात करूं तो यहाँ पर मार्केट जो है वो गिरा ही है, राइट। अगर मैं हम बात करते हैं सबसे पहले गोल्ड की, इसके बाद की यहाँ पर गोल्ड पे क्या कुछ चल रही है, क्योंकि गोल्ड का एनालिसिस इसलिए ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि bitcoin और गोल्ड काफ़ी ज़्यादा को रिलेटेड रहते हैं आपस में, और इसी वजह से जो है वो मार्केट जो है वो गोल्ड को भी फॉलो करता है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो ये एक ट्रेंड लाइन थी ब्लू कलर की, जिसको कि गोल्ड काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट कर रहा था। पहले तो इसके ऊपर नहीं जा रहा था, अब जो है जब ये नीचे गिरने को हुआ, जब अब हमने देखा कि 2100 के रेट के आसपास, 2170 के आसपास का रेट गया था ऊपर, राइट, तो सॉरी 2070 के आसपास का रेट गया था ऊपर, और उसके बाद से लेकर जब ये गिर रहा है तो इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है कि इसके नीचे नहीं आ रहा। लेकिन अगर हम बात करें पिछले कुछ घंटों की, तो एक बारी के लिए ये नीचे ज़रूर आया था और उसके बाद ये ऊपर की तरफ यहाँ पर जहाँ पर रेजिस्टेंस था उससे टकरा कर ये दोबारा नीचे आने की कोशिश कर रहा है। अगर अगले हफ्ते में अगर मैं बात करूं कि क्या मार्केट नीचे गिर सकता है, ऑफ कोर्स ऐसी पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, उसके रीजंस भी बताऊंगा मैं डेफिनेटली।
पहले तो मैं आपको चार्ट पे कुछ एनालिसिस दिखाना चाहूँगा। गोल्ड की मैंने आपको दिखाई दी है, यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन है इसके अगर नीचे जाता है तो डेफिनेटली फिर उसके बाद 1800 के आसपास के रेट हमको देखने को मिल सकते हैं। 1800 से नीचे अगर जाता है तो हमको देखने को मिल सकता है कि ये 1600 के आसपास के रेट्स को भी टेस्ट कर सकता है। हालांकि एक सपोर्ट जो है यहाँ पर इन लेवल्स के आसपास 1660 के रेट, रेट के आसपास भी हमको देखने को मिल रहे हैं और अगर ये यहाँ तक जाता है तो 1660 का रेट भी जो है एक बारी के लिए टेस्ट हो सकता है गोल्ड के चार्ट के ऊपर, राइट। ये सारी चीज़ें। अब हम बात कर लेते हैं एक बारी एस पी एक्स की। S P X basically, S P X, जो S and P 500 जो चार्ट है बेसिकली ये यूएस का स्टॉक एक्सचेंज चार्ट है। इसके बारे में भी यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये मंथली कैंडल अगर हम देखेंगे, राइट, मंथली अगर हम यहाँ पे चार्ट देखेंगे तो उसके ऊपर हमको ये एक ग्रीन कलर की जो है ये ट्रेंड लाइन हमको देखने को मिल रही है, जिसको कि काफ़ी समय से रिस्पेक्ट कर रहा है। अगर मैं बात करूँ ईयर 2000 से ये चार्ट जो है इसको रिस्पेक्ट कर रहा था कि इसके ऊपर नहीं जा रहा था, राइट, बार बार इसके बाद जो है वो टकरा कर नीचे आ रहा था। लेकिन अगर हम बात करें पिछले एक साल की तो डेफिनेटली बहुत कुछ चीज़ें जो हैं वो चेंजेस हुए हैं, राइट। तो इसी चीज़ को देखते हुए अगर हम यहाँ पर वीकली चार्ट अगर हम खोल लें तो वीकली चार्ट पे हमको क्लियरली नज़र आएगा कि जनवरी फरवरी मतलब कि लास्ट नवंबर में डेफिनेटली एक बारी ऊपर की तरफ गया था और ऊपर की तरफ जाने के बाद फरवरी में जो न्यूज़ आई जहां पर कि कोरोना वायरस और बाकी सारी चीज़ों से रिलेटेड जो भी न्यूज़ आई वो सारे के सारे जो बुलिश चार्ट्स थे उनको कर दिया गया नेगेटिव और मार्केट गिर गई नीचे की तरफ, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो है वो हमको यहाँ पर देखने को मिली थी चार्ट्स के ऊपर। और अगर मैं अभी बात करूँ तो उसी ग्रीन लाइन को जो है वो यहाँ पर रिस्पेक्ट दे रहा है, उसी ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट दे रहा है जिस तरीके से कि गोल्ड यहाँ पर रिस्पेक्ट कर रहा है, राइट। तो अगर यहाँ से अगर ये फॉल डाउन अगर करता है तो डेफिनेटली एक जो रेजिस्टेंस बना हुआ है वो तो मार्केट में ऊपर 3600 के आसपास का रेजिस्टेंस बना हुआ है जो कि एस एन पी पे बना हुआ है। लेकिन अगर यहाँ पर हम बात करें S and P 500 पे ये रेजिस्टेंस है एस पी एक्स के चार्ट के ऊपर, और अगर ये यहाँ से अगर ये नीचे की तरफ अगर ये गिरता है तो फिर यहाँ पर ये जो सपोर्ट है ये हमको देखने को मिल सकता है 2900 के आसपास, राइट, जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही यहाँ पर चेक किया था। तो यहाँ पर ये जो है ये एक तरीके से सपोर्ट जो है वो देख दिखने को हमको यहाँ पर मिलेगा करीब करीब इन लेवल्स के आसपास, करीब करीब अगर मैं बात करूँ तो इन लेवल्स के आसपास थोड़ा सा नीचे, राइट। तो ये सारे लेवल्स होंगे 2700 2900 की जो रेंज होगी, ये काफ़ी ज़्यादा जो रेंज होगी वो एक ऐसी रेंज होगी जो कि यहाँ से एक्सपेक्टेड है यहाँ से गिरने के लिए यहाँ पर हमको देखने को मिल सकती है अगर यहाँ से अगर फॉल डाउन करता है। तो ये सारे सपोर्ट लेवल्स हैं जो कि यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। 2750, 2900 काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि मार्केट गिरना चाहिए, गिरना क्यों चाहिए, सबसे पहले इन सब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं कि क्यों गिरना चाहिए। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर यूएस में अभी इलेक्शंस हैं, इलेक्शंस चल रहे हैं और उसका जो रिजल्ट है अगले दो से तीन दिन के आसपास में आने वाला है, राइट। तो जैसे ही यूएस इलेक्शंस का रिजल्ट आएगा तो इस बारी बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी हाई है कि जॉय बाइडन जो है वो यहाँ पर जीत जाए, राइट। क्योंकि यूएस में जितने भी पोल्स चल रहे हैं, जितने भी ओपिनियन पोल्स चल रहे हैं, उन सब चीज़ों को लेकर भी कुछ इस तरीके के रिजल्ट्स आ रहे हैं कि हो सकता है कि जॉय बाइडन यहाँ पर जीतें। और अगर जॉय बाइडन अगर यहाँ पर जीतते हैं तो ट्रंप पहले ही कह चुके हैं कि मैं इन रिजल्ट्स को एक्सेप्ट नहीं करूँगा, वो एक इंटरव्यू में ऐसा कह चुके हैं। और अगर वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं उन रिजल्ट्स को तो डेफिनेटली ये जो मैटर है वहाँ के सुप्रीम कोर्ट में ये जो है वो मैटर ड्रैग हो जाएगा। अगर ये सुप्रीम कोर्ट तक अगर ये मैटर जाता है तो सुप्रीम कोर्ट डेफिनेटली जो काउंटिंग हुई है वोट्स की उस काउंटिंग को दोबारा करने के लिए कहेगा, राइट। अगर ऐसा कुछ अगर होता है तो उसके लिए कुछ हफ्तों का समय और लग जाएगा, हो सकता है कि सात आठ हफ्ते, हो सकता है कि थोड़े से ज़्यादा, हो सकता है कि जनवरी में जब शायद ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी का डेट है जब वहाँ पर इनॉग्रेशन डेट होगी, जहाँ पर कि एक शपथ जो ली जाती है एक तरीके से, जैसे इंडिया में भी होता है कि जो भी मिनिस्टर यहाँ पर किसी भी एक पोस्ट पे जाता है तो वो एक शपथ लेते हैं, उसी तरीके से वहाँ पर भी होता है। तो वहाँ पर अगर इस तरीके की अगर चीज़ें अगर होती हैं तो डेफिनेटली मार्केट में जो है एक अनसर्टनिटी बनेगी, जहाँ पे कि ये डिसाइडेड नहीं होगा कि कौन आने वाला प्रेसिडेंट दोबारा बनेगा, राइट, आने वाले समय में कौन प्रेसिडेंट बनेगा। तो एक जो है अनसर्टनिटी देखने को मिलेगी मार्केट के अंदर, जो कि मार्केट को काफ़ी ज़्यादा नीचे की तरफ ला सकती है। एक फियर देखने को मिलेगा, एक अनसर्टनिटी देखने को मिलेगी, ये सारी चीज़ें होंगी। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करूँ, क्या ये चीज़ पहले कभी हुई है, कभी ऐसा कोई चीज़ पहले कभी हिस्ट्री में हुआ है कि ऐसा कुछ हुआ हो कि किसी ने रिजल्ट्स को एक्सेप्ट ना किया हो? जनरली जितने भी जितने भी वहाँ पर जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो तो एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो एक्सेप्ट ना करें, जो कि ईयर 2000 में देखने को मिला था जब जॉर्ज बुश आए थे, राइट। तो उस समय पर ये देखने को मिला था कि उनके जो ओपोनेंट थे उन्होंने ये रिजल्ट्स को एक्सेप्ट नहीं किया था। अगर वो रिजल्ट्स को अगर एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो उस कंडीशन में वो जो मैटर है वो सुप्रीम कोर्ट में जाता है। डेफिनेटली मुझे भी ये पहले से पहले बात नहीं पता थी, लेकिन मैंने एक डेफिनेटली एक वीडियो से रेफरेंस लिया और उन सब चीज़ों को समझने के बाद ही मैं ये सारी चीज़ें आप सब लोगों तक लेकर आ पाया हूँ, राइट। तो ये सब कुछ चीज़ें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि क्यों मार्केट बेयरिश हो सकता है। उसके अलावा, इसके अलावा जो बेसिकली जो रीज़न है, इस समय पे अगर हम बात करें, जर्मनी ऑलरेडी दोबारा लॉकडाउन लगा चुका है, इटली, फ्रांस दोबारा लॉकडाउन लगा चुके हैं। अगर हम बात करें आज की, तो आज इंग्लैंड से, यूके से ये न्यूज़ आ चुकी है कि वो भी दोबारा लॉकडाउन लगा रहे हैं एक महीने के लिए। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये दोबारा से अनसर्टेनिटी की तरफ हम जा रहे हैं कि आने वाले समय में क्या कुछ हो सकता है। Market is not clear, economy is not clear कि आने वाले समय में क्या कुछ हो सकता है। इसी वजह से मार्केट कोशिश करेगा सेल ऑफ करने की, जहां पर लोग अपने पास ज़्यादा से ज़्यादा कैश रखना चाहेंगे ताकि उनके पास बेसिक्स के लिए, अपने बेसिक्स के लिए पैसा हो, जहाँ पर उनके पास रोटी, कपड़ा, मकान, इलेक्ट्रिसिटी, रेंट, राइट, इन सब चीज़ों के लिए उनके पास पैसा हो ताकि वो अच्छे तरीके से अपना सर्वाइवल जो है कर सकें।
इसीलिए ही लोग समझते हैं कि यहाँ पर कैश आउट कर कर जनरली जो है वो कोशिश करेंगे कि एक बारी के लिए मार्केट से बाहर आ जाए और थोड़ा सा बेशक जो है वो प्रॉफिट बुकिंग भी की जाए और वहाँ पर लोग जो है वो कोशिश करेंगे कि मार्केट में सेल ऑफ करके एक बारी मार्केट को नीचे लाया जाए। ये सारे सेंटीमेंट जो है बहुत ज़्यादा हावी हो सकते हैं मार्केट के ऊपर, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हम सब हम लोगों को ये सब कुछ चीज़ें समझना, राइट। वापस आ जाते हैं हम हमारे एस एक्स पी के चार्ट के ऊपर, ये सब हम देख चुके हैं डेफिनेटली चार्ट को। अब हम बात करेंगे इथेरियम के ऊपर कि क्या कुछ लगता है इथेरियम के चार्ट के ऊपर, राइट। तो मैं इथेरियम यूएसडीटी का चार्ट यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। तो अगर हम बात करें इथेरियम के चार्ट के ऊपर, हम बात करेंगे डेली चार्ट पे, तो डेली चार्ट पे ये डेफिनेटली आप देख सकते हैं यहाँ पर ये रेड कलर की एक जो सपोर्ट लाइन है ये देखने को मिल रही है। ये अभी दोबारा टेस्ट नहीं हुई है, लेकिन इस बारी मुझे बिल्कुल लगता है ऐसा कि जब ये इस बारी टेस्ट होगी तो हो सकता है कि ये ब्रेकडाउन हो जाए, जो कि लगभग लगभग 352 के लेवल्स जो होंगे वो करीब करीब यहाँ पर हमको देखने को मिलेंगे, सॉरी 362 के लेवल्स जो वो देखने को मिल सकते हैं। थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ उछाल देखने को मिल सकता है, जो कि एक रेजिस्टेंस जोन है 400 के लेवल्स के आसपास, राइट। 400 के लेवल्स के आसपास दोबारा जाके मार्केट यहाँ से फॉल डाउन कर सकता है और अगर 400 के आसपास दिखे तो डेफिनेटली मैं ये कहूँगा कि एक अच्छी खासी शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी होगी वहाँ पे इथेरियम को। और with this stop loss of four twenty two, चार सौ बाईस के स्टॉप लॉस के साथ में हम 400 पे एक 400 के लेवल के आसपास हम एक शॉर्ट कर सकते हैं, लगभग लगभग 5% का करीब करीब रिस्क है, राइट। और उसके बाद जो है शॉर्ट कर कर हम चल सकते हैं मार्केट को, जहां पर कि हमको एक अच्छा खासा प्रॉफिट नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पर 360 के रेट्स को अगर ये ब्रेक डाउन अगर करता है, राइट, अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, नीचे की तरफ अगर आता है, तो हमको 310 के लेवल्स जो है वो देखने को मिलेंगे आने वाले कुछ समय के अंदर। और 310 के नीचे अगर ये फिसलता है तो 255 के लेवल्स जो हैं वो आने वाले समय में हमको देखने को मिलेंगे इथेरियम के ऊपर, राइट। ये सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर कैलकुलेटेड हैं, जो कि यहाँ पर सारी चीज़ें चार्ट्स के ऊपर दिख रही हैं। उन सब चीज़ों के हिसाब से ही मैं आप सबको बता रहा हूँ यहाँ पर क्या कुछ रेजिस्टेंस, क्या कुछ सपोर्ट है मार्केट का। क्योंकि यहाँ पर जो मेन सपोर्ट था, मैंने आपको पिछले कुछ वीडियोस में भी बताया था कि 420 का जो लेवल था वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा मेन सपोर्ट था, जो कि यहाँ से उसको वो ऊपर ब्रेक कर कर नहीं जा पाया है, राइट। और उसके बाद जो है कॉन्टिन्यूसली मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है। अभी 400 के लेवल्स के आसपास का जो एक लेवल है वो है एक रेजिस्टेंस, और जो मेन रेजिस्टेंस है वो 420 की है, इसीलिए ही मैंने आपको 422 के स्टॉप लॉसेस जो हैं वो सजेस्ट किए हैं, राइट। तो ये सब कुछ चीज़ें चार्ट्स के ऊपर दिख रही हैं जो कि मैं आपको लोग यहाँ पे बता रहा हूँ। आप भी थोड़ी सी एनालिसिस करेंगे तो आपको भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी चीज़ें, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं एक बारी bitcoin डोमिनेंस की। bitcoin डोमिनेंस जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि मैंने आपको पिछले भी वीडियोस में बोला था कि काफ़ी ज़्यादा बुलिश हो सकता है और ऑल्ट कॉइन्स गिरेंगे यहाँ से, और ऑल्ट कॉइन्स काफ़ी ज़्यादा गिरे भी हैं, राइट। और काफ़ी ज़्यादा बुलिशनेस यहाँ पर हमको bitcoin डोमिनेंस में देखने को मिली है। और यहाँ पर ऊपर अगर हम ट्रेंड लाइन की बात करें तो पॉइंट सिक्स थ्री के आसपास के लेवल्स बनते हैं जिसको ये टच कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस भी है, राइट। तो यहाँ पर ये टच, टच कर सकता है और वहाँ पर एक गैप भी हल्का सा यहाँ पर जो दिख रहा है वो भी फिल हो जाएगा। लेकिन क्या इसको तोड़कर ये ऊपर जा सकता है, जो कि एक ये चैनल हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, एक ब्रॉडनिंग चैनल है बेसिकली, ये थोड़ा सा ही ब्रॉडनिंग है, ज़्यादा ब्रॉडनिंग नहीं है, बड़ा ब्रॉडनिंग नहीं है, लेकिन फिर भी जो भी है इस ट्रेंड लाइन को अगर ये ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो ये कहाँ तक जा सकता है, राइट। तो उस सिचुएशन में हम यहाँ पर जो हेल्प लेंगे वो लेंगे फिबोनाची की। यहाँ पर हम फिबोनाची से एक ये लेवल ड्रॉ करेंगे, ये करीब करीब कुछ इस तरीके से, राइट। और हम देखेंगे कि 61.8% की जो रिट्रेसमेंट है वो करीब करीब यहाँ पर इस, अ, हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस के आसपास आ रही है, जो कि करीब करीब 67 के ऊपर आ रही है, 67.20, 67.30 के बीच में करीब करीब यहाँ पर आ रही है, जो कि एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस भी है। अगर ये यहाँ से ये ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो मेरे को लगता है कि 67.30 के लेवल्स भी टेस्ट कर सकता है bitcoin डोमिनेंस। अगर bitcoin गिरा, bitcoin के साथ और कॉइन्स भी गिरे, तो उस सिचुएशन में bitcoin डोमिनेंस ऊपर की तरफ जाएगा और ऑल्ट कॉइन्स जो है वो और ज़्यादा ब्लीड होते हुए हमको यहाँ पर दिखेंगे, राइट। ये पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है मार्केट के अंदर। मार्केट गिर सकता है अनसर्टेनिटी की वजह से, क्योंकि मार्केट क्लियर नहीं होगा, लॉकडाउन की वजह से भी, यूएस इलेक्शंस की वजह से भी, और भी बहुत सारे प्रोस्पेक्टिव्स की वजह से, क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज़ लॉकडाउन जो है वो लगा चुकी हैं, कुछ कंट्रीज़ लगाने जा रही हैं। कनाडा तक का ये प्लान है कि हो सकता है कि वो भी लॉकडाउन कर दें नवंबर के मंथ के अंदर, राइट। तो ये सारी चीज़ें पॉसिबिलिटीज़ है, क्योंकि कोरोना वायरस के जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है वो देखने को मिल रही हैं मार्केट के अंदर, तो इसी वजह से ही वहाँ पर लॉकडाउन जो है वो दोबारा लगाया गया है, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट कर सकती है मार्केट को, चाहे वो शेयर मार्केट हो, bitcoin हो, क्रिप्टो करेंसीज मार्केट हो, गोल्ड हो, जैसे कि हमने मार्च के मंथ में देखा था, वैसी सारी चीज़ें जो है वो दोबारा देखने को मिल सकती हैं इस समय के अंदर। तो ये सारी चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, उसी चीज़ों के हिसाब से ही हम जो है वो ट्रेड करने की कोशिश करेंगे, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा हम जो यहाँ पर देख लेते हैं जो आप सब लोगों ने कमेंट किए हैं, जो कि आप सब लोगों ने क्वेश्चंस पूछे हैं, राइट। तो वो सारे क्वेश्चंस भी यहाँ पर पूछ ले, यहाँ पर हम देख लेते हैं कि आप सब लोगों ने कौन-कौन से जो है कॉइन्स के बारे में पूछा है। तो यहाँ पर जो, यहाँ पर जो मेन जो कॉइन मेरे को देखने को मिल रहा है वो मिल रहा है पहला सबसे पहले वाईफाई 2। ये सारे क्वेश्चंस आपने टेलीग्राम पे पूछे तो मैं डेफिनेटली टेलीग्राम से ही ये क्वेश्चंस ले रहा हूँ, जो कि डीजे गीगा ने यहाँ पे पूछा है। तो वाईफाई 2 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर, अ, मार्केट में, अ, जो है लगातार गिरावट जो है वो बनी हुई है, और यहाँ पर जो अब जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो 1100 के लेवल्स का नेक्स्ट सपोर्ट बनता है। अगर इसने 1120 या 1110 के लेवल्स को अगर ये ब्रेक डाउन करके दोबारा नीचे अगर जाता है, जो कि अभी फ़िलहाल के लिए 1280 के रेट के आसपास चल रहा है, तो यहाँ से ये फिर से दोबारा नीचे की तरफ और ज़्यादा नीचे की तरफ आता हुआ दिखता है मेरे को। और जिस तरीके से डाउन ट्रेंड में अभी ये लग रहा है उस तरीके से तो मुझे यही चीज़ समझ में आती है कि यहाँ से मार्केट जो है वो और ज़्यादा गिरेगा, और यहाँ से हो सकता है कि वाईफाई 2 के रेट्स हमको बहुत जल्दी 500 डॉलर के आसपास भी देखने को मिले।
वाईफाई, वाईफाई टू कुछ ऐसे कॉइन्स हैं जो कि बहुत ही थिन एयर पे बने हुए हैं। ये एक तरीके से हाइप्ड कॉइन्स है, बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट की गई थी और उसके बाद रेगुलरली गिर रहे हैं कॉइन्स। और मैंने इन कॉइन्स को कभी भी लंबे समय के लिए होल्ड करने के लिए नहीं सोचा, ना ही मैं कभी सोचता हूँ ऐसे कॉइन्स को लंबे समय के लिए होल्ड करने के लिए। मैं सोचता हूँ कि इसमें से अगर प्रॉफिट मिल जाए थोड़ा बहुत तो बस बहुत है, थोड़ा बहुत स्कैल्प कर लिया या ऐसा कुछ कर लिया बहुत है, अदरवाइज मैं मैक्सिमम जो है चांसेस में इन कॉइन्स के अंदर रुकने की कभी भी नहीं सोचता, राइट। इसके बाद बात कर लेते हैं सी डी टी कॉइन के बारे में, जो कि क्वेश्चन पूछा था, अक्कू नाम है इनका, right. C D T B T C यहाँ पर क्वेश्चन है, राइट, तो उसके बारे में भी यहाँ पर डिस्कशन कर लेते हैं। ये कॉइन जो है वो रेगुलरली गिर ही रहा है, राइट, डाउन ट्रेंड में ही है। अगर हम बात करें तो डेली चार्ट के ऊपर ये अपने सपोर्ट को भी लूज़ कर चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, और सपोर्ट को लूज़ करके थोड़ा सा बाउंस बैक किया है। हालांकि इसके लिए जो मेन रेजिस्टेंस है वो है 64 का। 64 के लेवल्स को जब तक ये ऊपर नहीं जाता, 64 65 के लेवल्स के ऊपर, तब तक नहीं हो पाएगा इस, इस कॉइन के अंदर कुछ भी। और आप देख सकते हैं कि मेरे चार्ट के ऊपर यहाँ पर एक ये रेड कलर की ट्रेंड लाइन जो है वो बनी हुई है, जो कि इंपॉर्टेंट है, जिसको ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है काफ़ी कुछ समय से। इसको थोड़ा सा यहाँ पे जूम करेंगे तो नज़र आ जाएगा, राइट, तो अब ये नज़र आ रहा है। तो हम अभी देख सकते हैं यहाँ पे कि इस ट्रेंड लाइन को जो है वो ब्रेक नहीं कर पा रहा है यहाँ पे चार्ट, तो इसी वजह से ये जो चार्ट है ये ऊपर की तरफ हमको देखने को नहीं मिल रहा है, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि हमको यहाँ पर सीडीटी के चार्ट के ऊपर रेजिस्टेंस देखने को मिल रही है। 64 का रेजिस्टेंस है और अभी जो ट्रेड कर रहा है वो करीब करीब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि, अ, 36 के रेट पर ट्रेड कर रहा है, 33 इसका मेन अब जो अगला सपोर्ट है वो है। अगर ये यहाँ से ब्रेक डाउन करता है, नीचे जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा नीचे की तरफ और गिरावट देखने को मिल सकती है। ईटीएच के बारे में पूछा है, ईटीएच के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। एसपी आनंद का एक क्वेश्चन है सीएचआर और यूएसडीटी के लिए, तो दोनों क्वेश्चन नहीं लेंगे हम, एक क्वेश्चन ले लेंगे एसपीएक्स का, राइट। एसपीएक्स क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों की पसंद होती है, जिसके ऊपर वो चाहते हैं एनालिसिस, तो डेफिनेटली उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हम देख सकते हैं ये कॉन्टिन्यूस गिर रहा है प्राइस, राइट। अब इसके लिए जो रेजिस्टेंस हो चुका है हो चुका है पुराना सपोर्ट, जो कि है करीब करीब एक डॉलर के आसपास, वन डॉलर के आसपास इसका पुराना सपोर्ट है, राइट, रेजिस्टेंस था, अब वो सपोर्ट बन चुका है। और वन डॉलर के आसपास के जो रेट्स हैं वहाँ से अगर ये ऊपर गया भी तो वन डॉलर के आसपास दोबारा रिजेक्ट हो जाएगा, जो कि मेरे को यहाँ से देखने को साफ-साफ दिख रहा है, यहाँ पे मिल रहा है। और अगर यहाँ से रिजेक्ट अगर और अगर होता है तो फर्दर और डाउन हो सकता है कि पॉइंट फाइव डॉलर के आसपास, मतलब कि पॉइंट फाइव डॉलर मतलब कि करीब करीब हाफ डॉलर के आसपास इसका जो रेट है वो आने वाले समय में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वो हो सकता है। इस समय पे ऑल्ट कॉइन्स हो, कोई सा भी कॉइन है, इसमें इन्वेस्ट करना सही नहीं है। कोई भी और कॉइन अगर मैं बात करूँ, जितने भी कॉइन्स यहाँ पर पूछे गए हैं, अब मैं एक्स टी जेड कॉइन की बात कर लेता हूँ, टेजोस कॉइन की। वो भी कॉइन एक ऐसा कॉइन अभी इस समय पे काफ़ी फेवरेट कॉइन है मेरा, लेकिन स्टिल उसके बावजूद मेरे फेवरेट कॉइन होने से तो कुछ नहीं होता है। यहाँ पर मार्केट में बेसिकली जो अभी समय पे सिचुएशन चल रही है वो चल रही है बेयरिश, राइट। और ऑल्ट कॉइन्स मैंने आप सब लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि सिर्फ bitcoin ही एक ऐसा असेट है मार्केट के अंदर, चाहे मैं गोल्ड की बात करूँ, किसी और crypto currency की बात करूँ, स्टॉक मार्केट की बात करूँ, सब कुछ चीज़ें गिरी हैं।
लेकिन अगर हम बात करें bitcoin की तो सिर्फ एक इकलौता ऐसा एसेट है जो कि ऊपर की तरफ गया है, जो कि अपने सेंटीमेंट्स की वजह से और जिस तरीके की न्यूज़ मार्केट के अंदर आई उस वजह से गया है, लेकिन बाकी सारे जो एसेट्स हैं वो फॉल डाउन हुए हैं। तो ये भी जो है अभी फॉल डाउन फॉलिंग ही है। आप देख सकते हैं किस तरीके से नीचे गिर रहा है। यहाँ पर ये अपने सपोर्ट पे खड़ा है अभी इस समय पे एक्स सी जेड कॉइन आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सपोर्ट लेवल के आसपास है। हालांकि एक बार इसने ब्रेक करने के लिए नीचे ट्राई भी किया और उसके बाद ये एकदम से ऊपर आ गया, लेकिन अगर ये ब्रेक करके दोबारा से नीचे की तरफ जाता है, करीब करीब 1.86 के लेवल्स हैं। अगर हम ऊपर इसके रेजिस्टेंस की बात करें तो ये यहाँ पर इसका रेजिस्टेंस होगा 2.18 के आसपास, राइट। यहाँ पर हम देख सकते हैं 2.18 के लेवल हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, 2.17, 2.18 के लेवल्स। तो यहाँ तक ऊपर जाके फिर से रिजेक्ट होने की पूरी पूरी उम्मीद है यहाँ से कि नीचे की तरफ जाएगा। इसके अंदर आप थोड़ा बहुत स्कैल्प करके तो पैसा कमा सकते हैं, लेकिन स्कैल्प करके थोड़ा सा स्विंग ट्रेड मिल जाए तो आप पैसा कमा सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि यहाँ से क्या एक, एक ऊपर अपवर्ड ट्रेंड में, तो डेफिनेटली नहीं, ये ऊपर अपवर्ड ट्रेंड में नहीं जाता हुआ दिख रहा। यहाँ पर ये मेरे को बहुत ही और ज़्यादा नीचे जाता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि ये अपना अगला सपोर्ट जो है वो टेस्ट कर ले, जो कि 1.5 डॉलर के आसपास है। हो सकता है कि उसके भी फर्दर नीचे आ जाए, हो सकता है काफ़ी ज़्यादा नीचे देखने को मिले ये कॉइन। ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं मुझे इस तरीके से जो देखने को मिल रही हैं, राइट। ये सारी चीज़ें हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया एक्स आर पी को लेके। एक्स आर पी की अगर मैं बात करूं तो X R P U S D T, right. तो ये जो कॉइन है इसके बारे में भी हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। ये भी कॉइन जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है नीचे की तरफ रुका हुआ ही है और इसके लिए जो मेन रेजिस्टेंस है वो 34 सेंट्स की हम पिछले वीडियोस में भी बता चुका हूँ मैं। जब तक ये 34 सेंट्स को तोड़ के ऊपर की तरफ नहीं टिकता तब तक ये ऊपर की तरफ हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। और उस चीज़ का जो समय है मुझे नहीं लगता कि अभी आया है, कुछ समय ज़रूर लगेगा, उसके बाद ही हम इसके बारे में बात कर पाएंगे। लेकिन फ़िलहाल तो मुझे ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आता है एस एक्स आर पी कॉइन के बाद भी, राइट। और, और जो कॉइन्स हैं ओ एन टी के बारे में हम बात कर लेते हैं। ओ एन टी, इसके बाद हम ओ एन टी के बाद हम एक आखिरी क्वेश्चन, आखिरी कॉइन और ले लेंगे, उसके बाद इस वीडियो को एंड करेंगे, राइट। यहाँ पर अगर हम ओ एन टी कॉइन की बात करें तो ये अपने वीकली लेवल पे बात कर लेते हैं, ये अपने सपोर्ट के आसपास कहीं कहीं घूम रहा है, राइट। आप देख सकते हैं ये जो है ये इसका सपोर्ट है 45 सेंट्स के आसपास, 44 सेंट्स के आसपास। और थोड़ा बहुत अगर बाउंस बैक अगर यहाँ से सपोर्ट लेवल से अगर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अदरवाइज़ ये मेरे को कोई भी <clears throat> फ़िलहाल के लिए बुलिशनेस नहीं नज़र आती। अगर हम डेली चार्ट पे भी अगर हम देखेंगे तो ये किस तरीके से फॉलिंग है, ये फॉल ही कर रहा है, सिर्फ मार्केट ओवरऑल ब्लीड ही कर रही है। जब तक मार्केट एक अच्छे पोजीशन पे ना आए मुझे नहीं लगता एंट्री करनी चाहिए। और मैं ऑलरेडी अगस्त मंथ के एंड के बाद जो है वो यूएसडीटी में ही बैठा हूँ, क्योंकि मुझे उम्मीद नहीं थी कि bitcoin अकेला ही सिर्फ ऊपर चला जाएगा, क्योंकि वहाँ से सेंटिमेंट्स जो थे वो काफ़ी ज़्यादा पूरी मार्केट के लिए ओवरऑल बेयरिश थे और बहुत सारे लोग जितने भी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स या फिर रिटेल इन्वेस्टर्स हों वो इस रेट पर बाय करने के लिए bitcoin को तैयार नहीं है, राइट। मैं भी अगर अपनी बात करूं तो डेफिनेटली मैं इस रेट पर bitcoin को डेफिनेटली बाय नहीं करना चाहूँगा, राइट। और मैं वेट करूँगा ऐसे समय का जहाँ पर कि मेरे को 9000 या फिर उसके नीचे के रेट्स अगर मेरे को मिल जाए bitcoin में, तो मैं धीरे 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 करके पार्ट्स में बाय करना शुरू करूँगा, राइट। तो ये सारी सिचुएशन है जो कि ओवरऑल सिचुएशन है। इसके बाद जो लास्ट बात करेंगे वो करेंगे बीसीएच की, क्योंकि बीसीएच के बारे में पूछा भी गया क्वेश्चन और इसका एक हार्ड फोक है 15 तारीख को, 15 नवंबर को, राइट। और इसके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है करीब करीब 280 के लेवल्स, जो कि मैंने आपको पिछले कुछ वीडियोस में भी बताया था। अभी भी अगर हम बात करें तो 281 के लेवल्स को टच कर कर ये जस्ट नीचे आ गया है और ये कॉइन्स कोई भी बुलिशनेस शो नहीं कर रहा है मार्केट के अंदर काफ़ी समय से। और ये जो है ये एकदम जिसे कहेंगे कि एकदम कमज़ोर हो चुका है, राइट। और इस समय पर जो इसकी टीम है वो बहुत ज़्यादा स्प्लिट हो चुकी है, राइट, पार्ट्स के अंदर। पहले ये बीसीएच जो कॉइन था बीसीएच एबीसी और बीसीएच एसवी के अंदर स्प्लिट हुआ, अब ये फिर से स्प्लिट होने वाला है जो कि 15 तारीख को स्प्लिट हो जाएगा, 15 नवंबर को, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है बीसीएच कॉइन को लेके। तो टेम्परेरली हो सकता है कि ऊपर की तरफ चला जाए क्योंकि news है इसके अंदर, लेकिन अदरवाइज मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा जो है वो बुलिशनेस है इस कॉइन के अंदर भी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आप सब लोगों ने यहाँ पर देखी चार्ट्स के ऊपर। आप सब लोगों को मैंने अपना एनालिसिस शेयर किया, क्या कुछ लगता है मुझे मार्केट के अंदर इलेक्शंस पॉइंट ऑफ व्यू से या लॉकडाउन पॉइंट ऑफ व्यू से, और क्या कुछ news है मार्केट की, वो सारी अपडेट्स दी इसी वीडियो के अंदर मैंने आप सब लोगों को। और आप सब लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो डेफिनेटली लाइक का बटन बिल्कुल दबा दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में ताकि उनको भी सारे अपडेट्स मिल सकें crypto currency से रिलेटेड। और ये ज़रूर बताइएगा कि मार्केट में इस समय पर जो crypto currency के जो ब्रांचेस हैं वो खुल चुके हैं इंडिया के अंदर, ताकि उनको जो सेंटीमेंट्स है, जो एक नेगेटिविटी लोगों के अंदर जो crypto currency को लेकर जो बनती है कभी-कभी, वो सारी नेगेटिविटी ना बने। इसको भी ऐसे ही ट्रीट किया जाए जैसे कि एक इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूट, जो एक जैसे बोलेंगे इंस्ट्रूमेंट होता है, इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट या फिर एक असेट के रूप में इसको ट्रीट किया जाए, ताकि आने वाले समय के अंदर हमें और ज़्यादा ग्रोथ जो है वो देखने को मिले। जितने ज़्यादा लोग इसके साथ जुड़ेंगे, जितने ज़्यादा लोग इसके ऊपर ट्रस्ट करेंगे, क्योंकि ये एक पब्लिक मनी है, ये कोई गवर्नमेंट मनी नहीं है किसी भी देश की, ये एक पब्लिक मनी है जो कि मैं बोलूँगा कि पूरे वर्ल्ड वाइड एक ही तरीके से चलती है। तो उस तरीके से हमको जो है एक पब्लिक ड्रिवन चीज़ है जो कि एक अच्छा खासा जो है रिजल्ट आगे वाले समय में दे सकती है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक का बटन बिल्कुल दबा दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में।
और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको आज का वीडियो और ऐसे कौन-कौन से वीडियोज़ और होंगे जो कि आप हमारे चैनल पर देखना चाहेंगे, ये भी ज़रूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।